Hello student, Shri coaching classes में आपका स्वागत है। और बच्चों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया वीडियो। तो इस वीडियो में आज हम नया अध्याय स्टार्ट करने वाले हैं और इस अध्याय जो है वो है पाँच अध्याय। और इस अध्याय का नाम है बच्चों पदार्थ की अवस्थाएँ, स्टेट ऑफ मैटर। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं नया वीडियो। बच्चों सबसे पहला प्रश्न हमारा चैप्टर के नाम के आधार पर ही बनता है कि पदार्थ क्या है, पदार्थ किसे कहते हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं बच्चों पदार्थ की परिभाषा से। तो, तो देखिए बच्चों, पदार्थ किसे कहते हैं, आपको छोटी क्लासों से पढ़ते आ रहे हैं आप कि पदार्थ क्या होता है। पदार्थ बच्चों, पदार्थ को हम द्रव्य भी बोलते हैं, ठीक है। ये कोई बहने वाला द्रव्य नहीं है ये बच्चों। में क्या आ जाती हैं, इसमें तीनों अवस्थाएं आ जाती हैं, ठीक है। तो देखिए परिभाषा क्या हो जाएगी इसकी, वह वस्तु जिसमें भार होता है, सब जानते हैं बच्चों भार होना चाहिए, जो स्थान में घेरता हो, है ना। हमारे आसपास जितनी भी चीज़ें बच्चों हम देख रहे हैं, हमारी ज्ञानेंद्रियों से जितनी भी चीज़ों को हम देख सकते हैं, ठीक है, वो सभी क्या आ जाती हैं, पदार्थ के अंतर्गत आ जाती हैं। अब चाहे वो ठोस हो, चाहे वो द्रव हो, चाहे वो गैस हो। तो बच्चों ये जो हम आपको बता रहे हैं आती हैं पदार्थ की अवस्थाओं में। तो बच्चों ये तो हो गया ज्ञानेंद्रियों द्वारा किया जा सकता है अनुभव, उसको हम क्या कहते हैं, पदार्थ कहते हैं। सिंपली आपको ये तो पता है। ये बच्चों आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में आप बेसिक चीज़ें इसमें जानेंगे इस अध्याय के बारे में। और बच्चों ये बहुत ही सरल चैप्टर है और इस अध्याय में से जो बहुत ही जो है प्रश्न इंपॉर्टेंट जो प्रश्न हैं वो आते हैं, जो हम आपको आगे जाके बताएंगे। तो देखिए बच्चों, पदार्थ की अवस्थाओं जो होती हैं वो मुख्यतः तीन अवस्थाएं मानी गई जो आप अभी तक जानते हैं। लेकिन बच्चों आजकल जो मुख्य अवस्था है बच्चों, जो ठोस है वो द्रव है और गैस है। लेकिन बच्चों आजकल क्या है कि और भी खोजों जो है अवस्थाओं की खोज हो चुकी है, जिनको हम चौथी और पांचवी अवस्था जो है कहते हैं। एक चौथी अवस्था है बच्चों और एक पांचवी अवस्था, मतलब दो अवस्थाएं और हैं जो आप उनका अध्ययन नहीं कर सकते हैं, इसलिए इनको मुख्य में नहीं गिना जाता। तो एक है बच्चों इसकी प्लाज्मा, जो बहुत ही ज़्यादा गर्म अवस्था है बच्चों, ना ज़्यादा ठोस है इसमें कोई पदार्थ और ना ही ज़्यादा पिघला हुआ, इसलिए ये बीच की अवस्था है बहुत ही ज़्यादा गर्म। और इसके बाद बच्चों आती है दूसरी पांचवी अवस्था, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, इसको शॉर्टकट में बी आई सी बोलते हैं, ठीक है। तो बच्चों ये कैसी अवस्था, ये बहुत ज़्यादा ठंडी अवस्था है बच्चों, जो ग्रह तारों में पाई जाती है, बहुत ही ज़्यादा ठंडी अवस्था है, इसलिए इसको बोस आइंस्टीन कंडेंसेट अवस्था बोलते हैं। हम बच्चों सिंपली इनकी हम परिभाषा को समझेंगे तो ठोस क्या है, द्रव क्या है और गैस क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं ठोस से। तो आप जानते हैं बच्चों ठोसों के बारे में, आप देख के उसके बारे में बता सकते हैं कि ठोस कैसे होते हैं, इनका आकार कैसा होता है, इनका आयतन कैसा होता है, इनके बीच में जो कण होते हैं एक दूसरे से जिसकी वजह से ये ठोस होते हैं, ऐसा क्या होता है। तो ऐसे पदार्थ जिनका आकार आयतन निश्चित होता है, मतलब बदलता नहीं है। और इनके कणों के मध्य में क्या होता है, प्रबल आकर्षण बल होता है। मतलब अगर ये ठोस कोई बना हुआ चाहिए, उनके कण हैं, तो इनके बीच में क्या होता है, बहुत ज़्यादा आकर्षण बल होता है। और अंतरकाशी अवकाश, अंतरकाशी अवकाश नगण्य होता है। इससे मतलब है बच्चों, यहाँ पर जो खाली जगह होती है कणों के बीच में, जैसे मान लीजिए कोई जब बॉल है या कणों को लें तो इस प्रकार से जब हम अगर जमाएंगे बच्चों तो क्या होता है, इस प्रकार से उनके बीच में आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो जगह दिख रही है स्पेस, ये स्पेस बच गई है, ये खाली जगह रह जाती हैं। लेकिन ये जो रहते हैं बच्चों, इनमें अंतरकाशी जो अवकाश है वो कैसा रहता है, नगण्य होता है, मतलब ना के बराबर, जिसमें खाली जगह बहुत ही बिल्कुल कम होती है, ना के बराबर, इसलिए इसको क्या कहते हैं, नगण्य होता है, ना के बराबर। उदाहरण के लिए नमक है, शक्कर है, सोना, चांदी, लकड़ी और भी बहुत सारी चीज़ें जितनी हम देख जानते हैं ठोस अवस्थाएं, वो सभी क्या जाएंगे, लोहा आ जाएगा, ठीक। तो ये सब हो जाती हैं ठोस। इसके बाद आता है दूसरा, जो दूसरी अवस्था हमारी द्रव। द्रव बच्चों सब जानते हैं, जो बहने वाली चीज़ें होती हैं वो द्रव में आ जाती हैं। जैसे कि ऐसे पदार्थ जिनका आयतन तो निश्चित होता है, आयतन फिक्स रहेगा बच्चों, लेकिन इनका आकार निश्चित नहीं होता। आप जानते हैं बच्चों, द्रव को हम जिस भी आकार के बर्तन में रखते हैं वह उसी का आकार ग्रहण कर लेते हैं। अगर हम इसको गिलास में रखेंगे तो वो गिलास का आकार ग्रहण कर लेंगे, अगर हम इसको थाली में रखेंगे थाली का आकार ग्रहण कर लेंगे, टब में रखेंगे टब का आकार ग्रहण कर लेगा पानी, ठीक है। तो जिस पात्र में भी हम रखते हैं उसी का आकार ये क्या करते हैं, ग्रहण कर लेते हैं। और बच्चों आपको ये भी जानते होंगे आप कि जो ठोस होते हैं, ठोसों की तुलना में इनके जो कण हैं, कणों में जो है आपस में क्या होता है, इनमें थोड़ा सा ठोसों की तुलना में जो आकर्षण बल है वो कैसा होता है, कम होता है, और उन्हें हम क्या कहते हैं, द्रव कहते हैं। उदाहरण के लिए बच्चों ऐसी कौन सी चीज़ें बह सकती हैं, जैसे जल है, एल्कोहल है, बेंजीन है, दूध है, ये सब आप जानते हैं, ठीक। तो ये जो है द्रव के अंतर्गत आते हैं। सीधी सी बात आपको ये ध्यान रखना है कि जो चीज़ें बहती हैं उन वो क्या कहलाती हैं, द्रव कहलाती हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चों हमारी जो मुख्य अवस्था एक और है गैस। तो बच्चों अब हम गैस अवस्था पे आते हैं, और गैस बच्चों सब जानते हैं, गैस में जो अणु है बहुत ही दूर दूर एक दूसरे भागते हैं, और इनका जो आकार है बच्चों वो और जो आयतन है वो दोनों ही क्या होते हैं, निश्चित नहीं होते, या हम ये कह सकते हैं कि अनिश्चित होते हैं। और इनके जो अणुओं के मध्य में अंतर आकर्षण बल, जो अणु एक अणु दूसरे अणु को जो बांधे रखता है वो वाला आकर्षण बल जो है बच्चों इसमें नगण्य होता है, ना के बराबर। इसलिए बच्चों आप क्या देखते हैं कि गैसें जो है बहुत दूर दूर जल्दी में जरा में फैल जाती हैं। इनके मध्य में बच्चों जो अंतरकाशी अवकाश है बहुत बहुत अधिक होता है, मतलब बहुत ज़्यादा दूर दूर जो अणु हैं होते हैं, जिसकी वजह से इनमें आकर्षण बिल्कुल नहीं होता और ये जो है बहुत ज़्यादा फास्ट भागते रहते हैं और जरा में फैल जाती हैं। तो कुछ गैसों के नाम हम इसमें लिख दें बच्चों, जैसे आप जानते हैं hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon dioxide, carbon monoxide, जितनी भी गैसें आप जानते हैं बच्चों वो यहाँ पर लिख सकते हैं। नाइट्रोजन, ये सब बहुत सारी गैसें हैं जिनके आप नाम कोई से भी लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों आता है हमारा नेक्स्ट प्रश्न, दाब से आप क्या समझते हैं, इसे किस यंत्र से मापा जाता है? तो बच्चों दाब भी आप जानते हैं, किसी पर कोई बल लगाया जाता है और कोई वस्तु में परिवर्तन हो जाए तो वो क्या कहलाता है? बाद दाब। ठीक है, तो देखिए प्रति इकाई क्षेत्रफल पर, मतलब एक निश्चित क्षेत्रफल पर कार्य करने वाला बल क्या कहलाता है? दाब कहलाता है। और गैस के बारे में अगर हम बात करें तो बच्चों गैस के अणु पात्र की दीवारों पर एक बल से टकराते हैं, है ना। पात्र की दीवार में अगर हम गैस को भर देंगे, मतलब पात्र में अगर हम गैसों को भर दें तो वो गैसें क्या करेंगी, पात्र की दीवारों पर दाब लगाती हैं और उस हम दाब को क्या कहते हैं, गैसीय दाब कहते हैं। और बच्चों इस दाब का मापन जो है मैनोमीटर, किससे? मैनोमीटर से किया जाता है। बच्चों ये विकल्प बन सकता है, आप अच्छे से याद रखेंगे। और बच्चों दाब ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? दाब बराबर होता है बल बटा क्षेत्रफल। इसको संकेतिक रूप में अगर लिखें हम यहाँ करके तो क्या लिखा जाएगा? P बराबर F अपॉन ए। यहाँ पे P क्या है बच्चों? P मतलब प्रेशर, प्रेशर मतलब होता है दाब, और F मतलब फोर्स, और फोर्स मतलब होता है बच्चों बल, और A मतलब यहाँ पर है बच्चों एरिया, एरिया मतलब होता है क्षेत्रफल। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों ये छोटी छोटी परिभाषाएं हैं जो आपको आराम से समझ में आ रही होंगी, क्योंकि पहले भी आप कहीं ना कहीं इनको पढ़ चुके हैं। इसके बाद बच्चों हम आते हैं नेक्स्ट प्रश्न, वायुमंडलीय दाब से आप क्या समझते हो? अब उसके नाम से ही समझ में आ रहा है बच्चों कि वायुमंडलीय दाब मतलब जो वायुमंडल के द्वारा जो दाब लगाया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? वायुमंडलीय दाब कहते हैं। अब इसमें थोड़ी सी परिभाषा समझ लेते हैं स्टैंडर्ड रूप में कि गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण, आप जानते हैं बच्चों पृथ्वी जो है गुरुत्वाकर्षण शक्ति से किसी भी चीज़ को अपनी ओर खींचती है, इसलिए जब हम पत्थर वगैरह ऊपर फेंकते हैं तो बच्चों को नीचे की ओर गिरता है। क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा वजनदार होगा उसमें गुरुत्वाकर्षण बल उतना ही ज़्यादा लगेगा। तो गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण पृथ्वी वायुमंडल को अपनी ओर आकर्षित करती है, मतलब अपनी तरफ खींचती है, जिसके कारण पृथ्वी की सतह पर एक दाब उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, क्या उत्पन्न हो जाता है? दाब उत्पन्न हो जाता है, जिसे वायुमंडलीय दाब कहते हैं। बच्चों ये सिंपली परिभाषा है, आप आराम से एक बार में पढ़ के समझ जाएंगे इसको। अब आता है बच्चों हमारा, अभी तक था बच्चों वायुमंडलीय दाब। अब एक वायुमंडलीय दाब, एक वायुमंडलीय दाब का मतलब बच्चों एक एटीएम दाब। एक एटीएम दाब किसे कहते हैं? ठीक है, इसको वायुमंडलीय दाब को इंग्लिश में एटमॉस्फेयर बोलते हैं और इसको शॉर्टकट में लिखते हैं एटीएम। ठीक है, अब देखिए एक वायुमंडलीय दाब, एक वायुमंडलीय दाब उस दाब के बराबर होता है जो 760 मिलीमीटर, 760 मिलीमीटर को बच्चे ऐसा भी लिख सकते हैं आप एम एम, 760 मिलीमीटर पारा, पारा बच्चों होता है मरकरी, इसको एक पा जो है कांच की ट्यूब में भर दिया जाता है या एक स्तंभ बोलते हैं। पारा शून्य डिग्री सेल्सियस पर, कितने सेल्सियस पर? शून्य डिग्री सेल्सियस पर मानक गुरुत्वीय जनित त्वरण, मानक है बच्चों, इसके आगे मानक लगा है, इसका मतलब वो फिक्स है, गुरुत्व जनित त्वरण उस पर डालता है।
कौन डालता है? पारा डालता है सात सौ साठ एम एम दाब शून्य डिग्री सेल्सियस पर, और जो पारा जो है उस पर दाब डालता है, और उसी दाब को हम क्या कहते हैं? एक वायुमंडलीय दाब कहते हैं। बच्चों ये फिक्स है, स्टैंडर्ड है, इसलिए इसको निश्चित कंडीशनों में जो है ज्ञात किया गया है। एक वायुमंडलीय दाब को बच्चों सात सौ साठ torr, T O double R torr, या हिंदी में यहाँ पर लिखें तो इस प्रकार से टॉर भी लिख सकते हैं, ठीक है। आजकल जो इसकी दाब की इकाई जो चलने लगी है टॉर भी बोलते हैं, ठीक है। दाब को पास्कल में भी नापा जाता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं, लेकिन आपको अभी यहाँ पर फिलहाल में ये याद रखना है, ठीक है। अब इसके बाद बच्चों आते हैं हम नेक्स्ट प्रश्न, परम ताप से आप क्या समझते हो और उदाहरण दीजिए। बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है परम ताप और परम शून्य ताप, ये नेक्स्ट दोनों ही प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। तो देखिए परम ताप क्या होता है। परम ताप, अब तो उसके नाम से समझ में आ रहा है बच्चों, ताप है, ठीक। ताप है तो सीधी सी बात है, ताप में हम क्या करते हैं, किसी भी किसी भी चीज़ की गर्मी को या किसी भी पदार्थ की गर्मी को नापते हैं, उसका टेम्परेचर कितना है। चाय है, चाय में कितनी गर्म है, दूध है कितना गर्म है, वातावरण में गर्मी कितनी है, ये सब हम क्या नापते हैं, इनको ताप को नापते हैं, गर्मी को नापते हैं। तो पदार्थ की उष्णता, उष्णता मतलब गर्मी की मात्रा को ताप कहते हैं। अगर अब यहाँ पर हम आगे बात करें तो जीरो डिग्री सेल्सियस में व्यक्त सामान्य ताप, जीरो डिग्री सेल्सियस में जो जो, जो टेम्परेचर हम व्यक्त करते हैं, अगर इस ताप में हम दो सौ तिहत्तर जोड़ दें, कितना जोड़ दें, दो सौ तिहत्तर जोड़ दें, तो जो मान प्राप्त होता है उसे हम बच्चों क्या कहते हैं, परम ताप कहते हैं। और उसका जो मात्रक होता है बच्चों वो केल्विन होता है, जिसे हम के से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, कैपिटल के से। तो बच्चों ये इसका यहाँ पर आपको सूत्र दिया हुआ है, अगर केल्विन में हमें टेम्परेचर ज्ञात करना है तो यहाँ पर के बराबर होता है टी डिग्री सेल्सियस प्लस दो सौ तिहत्तर। टी डिग्री सेल्सियस मतलब जो टेम्परेचर सेल्सियस में दिया होगा वो यहाँ पर रख देंगे। जैसे मान लीजिए अगर हम इसमें केल्विन मान निकालना हो, कोई टेम्परेचर दिया हमें पच्चीस degree Celsius, T degree Celsius की जगह पर हम लिख देंगे पच्चीस प्लस उसमें क्या करेंगे, सूत्र में दो सौ तिहत्तर है तो दो सौ तिहत्तर जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा दो सौ अंठानवे। और ये इसकी इकाई जो है वो इसकी इकाई भी लिख देंगे यहाँ पे, क्या लिख देंगे के, मतलब दो सौ अंठानवे केल्विन, पच्चीस डिग्री सेल्सियस में दो सौ अंठानवे केल्विन हो गया। अगर बच्चों मान लीजिए यही होता आपका कितना सत्ताईस, ठीक सत्ताईस डिग्री सेल्सियस, और फिर हम इसमें दो सौ तिहत्तर जोड़ दें तो कितना आ जाता तीन सौ केल्विन। इस प्रकार से बच्चों हमको केल्विन में बदलना भी आना चाहिए। अगर बच्चों केल्विन में मान दिया है तो क्या करेंगे, और सेल्सियस में बदलना हो तो क्या करेंगे, फिर हम बच्चों उसमें से दो सौ तिहत्तर घटा देंगे, जो भी मान दिया होगा। मान लो दे दिया तीन सौ केल्विन टेम्परेचर है, इसको हमें किसमें बदलना है सेल्सियस में, तो दो सौ तिहत्तर इसमें से घटा देंगे, दो सौ तिहत्तर घटा देंगे तो बच्चों जो आपका टेम्परेचर है वो निकल आएगा, ठीक है। तो ये इसको निकालने का तरीका है। अब बच्चों हम आते हैं नेक्स्ट प्रश्न, परम शून्य ताप। परम शून्य ताप भी बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये विकल्प में भी पूछ लेते हैं और वैसे भी दो नंबर में पूछ लेते हैं। तो उसके नाम समझ में आ रहा है बच्चों, परम शून्य ताप। बच्चों ये एक काल्पनिक ताप है, वास्तव में ये होता नहीं है।
इसको सिर्फ सोचा गया है, कल्पना की गई है। तो वह काल्पनिक ताप जिस पर सभी गैसों का आयतन शून्य हो जाता है। बच्चों कभी भी गैसों का आयतन पूर्णतः शून्य नहीं होता है, इसे सब कल्पना की गई है। तो जिस ताप पर सभी गैसों का आयतन शून्य हो जाए उस ताप को हम क्या कहते हैं, परम शून्य ताप कहते हैं। और सेंटीग्रेड पैमाने पर अगर हम इस मान को देखें तो ये जो पैमान जो मान है बच्चों वो होता है माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह डिग्री सेल्सियस। बच्चों इसको मोटे तौर पर राउंड फिगर में माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस भी कह देते हैं। मैं इसे फिक्स मान इसका होता है माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह डिग्री सेल्सियस, लेकिन गणितीय व्यंजकों में व्याख्या में बच्चों माइनस दो सौ तिहत्तर रख सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद बच्चों तो कभी भी बच्चों अगर विकल्प आता है तो आपको ये इस प्रकार से लिखना है कि माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह डिग्री सेल्सियस को परम शून्य ताप कहते हैं। यह वह ताप है जिस पर सभी गैसों का आयतन कैसा हो जाता है, शून्य हो जाता है। ठीक, अब इसके बाद बच्चों हम आते हैं नेक्स्ट एंड लास्ट प्रश्न, सामान्य ताप एवं दाब। सामान्य सामान्य मतलब होता है बच्चों नॉर्मल, और नॉर्मल के लिए हम दर्शाते हैं एन से। ताप के लिए टेम्परेचर और दाब के लिए प्रेशर यानी पी। तो इस प्रकार से बन जाता है सामान्य ताप व दाब। इसी प्रकार बच्चों मानक मतलब होता है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड के लिए एस शब्द है, ताप के लिए टी है और पी दाब के लिए पी है। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है सामान्य ताप व दाब और मानक ताप व दाब यहाँ पर बन जाता है। अब प्रश्न बनता है कि इस किसे कहते हैं, तो बच्चों दो सौ तिहत्तर केल्विन ताप और एक वायुमंडल दाब को सामान्य ताप व दाब कहते हैं। और मानक ताप दाब किसे कहते हैं, तो यहाँ पर बच्चों केल्विन की जगह पर क्या ले लिया टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में, तो 25 डिग्री सेल्सियस ताप और 760 एम एम दाब। यहाँ बच्चों एक वायुमंडलीय बोल रहे थे, उसी चीज़ को बस शब्द चेंज है, बाकी वही है। तो 760 एम एम दाब को मानक ताप व दाब यानी एस टी पी कहते हैं। बाईस एस टी पी पर, एस टी पी पर जो गैसों का है, एक मोल गैसों का आयतन बाईस दशमलव चार लीटर होता है। ये आपको याद रखना है, ये आगे हम और पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो आज का जो वीडियो लेक्चर हम यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे channel Shri coaching classes Begumganj पर। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.